हेलो वाइस। और वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जो मारा OPPOS A17 तो OPPOS A17 फ़़न की सेडिंग्स पे जाकर जो मारे फौन में अप्षंज दाता है कि कैसे आप फौन की सेडिंग्स पे जाकर डाटा उसेंट है तो डाटा उसेज को आप कैसे सेट कर सकते हैं और कैसे अपन आप मेहीं बैल आइकन दबाने ना भूलें तो वीडियो चाट दे लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि फॉन के आइकन से शो रहें तो आपको swipe करना है swipe करती है अला इकन से अपन जाएंगे तो आपको settings पे जाना है क्लिक करती फॉन की setting से अपन जाएगे तो data usage सेट कैसे कर सकते हैं वह 17 फान में तो सेटिंग शो हो लिया तो आपको स्रुच करना है डाटा ऑप यूसेज पर यह पहर डाटा यूसेज में कोई भी ऑफ्शन शो नहीं होगा तो आपको डाटा लिमिट पहले सर्च कर लेना है तो data limit सेटिंग से आजाएगी इस पर जाकर जो भी आपके फ़ौन की limit है उसको आपको set कर सकते हैं यहां से ओस कर देंगे तो set नहीं कर पाएंगे और on करते हैं तो आप limit वाया को लगा सकते हैं जो भी limit आप सेट करना चाहते हैं, यहां से डाटा लिमिट को आप सेट कर पाएंगे, जो भी आप लिमिट सेट करना चाहते हैं, तो हम इसमें सेट करना चाहते हैं, 900 MB, तो ओके करती हैं, 900 MB आपके फोन में सेट हो जाएगे, और अपने फोन में आप डाटा लिमिट को लगा सकते हैं और set भी कर सकते हैं तो आपकी 900 MB आपके फोन में set हो जाएगी data limit तो इस तरही से भी आप data usage limit को set कर सकते हैं हमने oppo phone में और साथ में आप warning limit को भी set करना चाहें तो कर सकते हम 500 MB warning limit को set करना चाहें तो इस तरही से आप data warning की limit भी set कर सकते हैं तो इस तरह से आप डाटा यूसेज की लिमिट को सेट कर सकते हैं और फोन में डाटा लिमिट लगा सकते हैं तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और साथ महीं बैल आइकन दवाने ना भूलें नेक्स वीडियो के लिए इंतिजार करें वीडियो को शेयर करें थैंक यू